प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज हम हरियाणा के साथ साथ भारत की भी करंट अफेयर की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, इंडिया जीके इन हिंदी 2022। और ये हमारे ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होगी। और इसमें हम भारत के सामान्य ज्ञान के जो डेली के करंट अफेयर के प्रश्न होंगे उन्हें हल करेंगे। और ये प्रश्न CET है, एस्टेट है, ctet है, upsc है, एचसीएस है, इन सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो आज 28 जनवरी है, आज से शुरू करते हैं। चलिए, हमारा पहला प्रश्न है, 26 जनवरी 2022 को कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया था? इकहत्तरवां, बहत्तरवां, तिहत्तरवां या चौहत्तरवां? तो इसका सही उत्तर है तिहत्तरवां। 26 जनवरी 2022 को भारत ने अपना तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया था। क्यों मनाया था? क्योंकि पहला जो गणतंत्र दिवस था वो 26 जनवरी 1950 को मनाया गया था। 26 जनवरी 1950 को हमने पहला गणतंत्र दिवस मनाया था, पहला गणतंत्र दिवस मनाया था। इसके बाद में 26 जनवरी 1950 को भारत में संविधान लागू किया गया था, पूर्ण रूप से संविधान लागू किया गया था पूर्ण रूप से। और इसी के कारण हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। और जैसे लेकिन जो हमारा संविधान है वो दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को, 26 नवंबर को, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान लागू लागू हुआ था। इसके हुआ था, इसके कुछ कुल कुछ सॉरी इसके कुछ अनुच्छेद लागू किए गए थे, कुछ अनुच्छेद लागू किए गए थे, पूरा नहीं लागू किया गया था। तो 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है और 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। और अगर हम संविधान की बात करें तो भारत का जो संविधान है उसे बनने में दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे थे, अठारह दिन लगे थे। इसे आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि तीन साल में से तीन साल में से बारह दिन कम, बारह दिन कम। इसको आप इस तरह से भी याद कर सकते हो। अब अगर हम बात करें छब्बीस जनवरी की, तो छब्बीस जनवरी को जो गणतंत्र दिवस होता है उस पर जो झंडा होता है वो भारत के राष्ट्रपति फहराते हैं, राष्ट्रपति महोदय फहराते हैं, जो कि भारत के प्रथम नागरिक हैं, भारत के प्रथम नागरिक है। और जो भारत में गणतंत्रात्मक व्यवस्था है वो हमने फ्रांस से ली है। ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार पूछ लिया जाता है कि भारत की जो गणतंत्रात्मक व्यवस्था है वो फ्रांस से ली गई है। और अगर झंडे की बात करें तो जो भारत में झंडा दिवस होता है वो 22 जुलाई को मनाया जाता है, 22 जुलाई को मनाया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी कि 26 जनवरी 2022 को हमने कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया, तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया और 26 जनवरी 1950 को पहला गणतंत्र दिवस मनाया गया था। तो इसके हिसाब से 22 को 2022 में तिहत्तरवां हो जाएगा। फिर 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान पूर्ण रूप से लागू किया गया था। ये बात आपने ध्यान रखनी है कि जो पूरा संविधान है वो 1950 में लागू हुआ था, जबकि हमारा संविधान जो बन के तैयार हुआ था वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हुआ था और उस दिन इसके कुछ अनुच्छेद लागू कर दिए गए थे, पूरा लागू नहीं किया गया था, पूरा लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को। और हमारे संविधान बनने में दो साल 11 महीने और 18 दिन लगे थे। और गणतंत्र दिवस पे जो देश का झंडा होता है वह हमारे राष्ट्रपति महोदय फहराते हैं। और हमारे जो देश में गणतंत्रात्मक व्यवस्था है वो हमने फ्रांस के संविधान से ली है। कहाँ से लिए? फ्रांस के संविधान से लिए। और जो झंडा है हमारे देश का राष्ट्रीय ध्वज है, उसका जो दिवस है वो 22 जुलाई को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, देश की पहली para Olympic para sorry para badminton academy कहाँ स्थापित की गई है? बैडमिंटन जो बैडमिंटन आपको पता है जो गेम होता है जिसके अंदर रैकेट से खेलते हैं हम और यूँ करके यूँ इसके अंदर शटल होती है। तो ये जो गेम है इसकी जो पैरा ओलंपिक, पैरा से मतलब है जो विकलांग व्यक्ति होते हैं, दिव्यांग व्यक्ति होते हैं, उनके खिलाड़ियों के लिए बैडमिंटन की एकेडमी कहाँ स्थापित की गई है? पठानकोट, ये आपको पता है पंजाब में है। चंडीगढ़ हरियाणा और पंजाब की राजधानी है, राजधानी है। जयपुर राजस्थान की राजधानी है या लखनऊ में, ये उत्तर प्रदेश की राजधानी है। तो पहली पैरा बैडमिंटन एकेडमी लखनऊ के अंदर खोली गई है। कहाँ खोली गई है? लखनऊ के अंदर खोली गई है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है हमारा, इसरो ने गगनयान मिशन के लिए थ्रस्ट विकास इंजन कहाँ विकसित किया है? तो इसरो एक गगनयान मिशन शुरू करने जा रहा है और उसके लिए उसने थ्रस्ट विकास इंजन शुरू विकास किया है। कहाँ किया है? बेंगलुरु में, चेन्नई में, महेंद्रगिरी में या एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप उड़ीसा के अंदर। तो इसका सही उत्तर है महेंद्रगिरी का। इसका सही उत्तर है महेंद्रगिरी और यह तमिलनाडु के अंदर स्थित है। महेंद्रगिरी तमिलनाडु में स्थित है। तो चलिए इसरो की बात करते हैं। तो ये जो है थ्रस्ट विकास इंजन है, ये भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान इसरो ने विकसित किया है और इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। सफल परीक्षण हुआ है इसका, सफल परीक्षण किया गया है और यह भारत का पहला रॉकेट है जो मनुष्यों को अंतरिक्ष में लेके जाएगा। और इस साल के अंत तक लॉन्च होने वाले गगनयान मिशन की तैयारी के तहत इंजन को 25 सेकंड की अवधि के लिए निकाल के चेक किया गया है और यह सफल रहा है। तो अगर हम इसरो की बात करें तो इसरो का मतलब होता है Indian Space Research Organisation, Indian Space Research Organisation. और इसकी जो मुख्यालय है वो है बेंगलुरु में, मुख्यालय बेंगलुरु में है। और इसकी जो स्थापना है वो हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। और इसके जो संस्थापक थे वो थे विक्रम साराभाई, विक्रम साराभाई। और इन्हें भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान का जनक भी कहते हैं। और इसके जो वर्तमान के अध्यक्ष हैं वो है एस सोमनाथ, वर्तमान के अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ। इससे पहले जो इसके अध्यक्ष थे वो थे के सिवान, के सिवान। और वर्तमान के अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। और इसरो ने एक सूर्य मिशन, सूर्य अध्ययन मिशन शुरू कर रहा है, उसका नाम है Aditya L one, Aditya L one. ये भारत का सूर्य मिशन है, सूर्य का अध्ययन मिशन कह सकते हो आप इसको। और भारत ने एक, इसरो ने 104 उपग्रह को भेजा था, 104 उपग्रह भेजे थे, वो भेजे थे P S L V C सैंतीस के द्वारा, P S L V C thirty seven, इसके द्वारा भारत ने, इसरो ने सॉरी, एक साथ 104 उपग्रह भेजे थे। और भारत और जापान के चंद्र मिशन का नाम है LUPEX, Bharat plus Japan, Bharat plus Japan. और ये है ल्यूपेक्स, ये चंद्र मिशन है भारत और जापान का। तो प्रश्न क्या था हमारा? प्रश्न था इसरो ने गगनयान मिशन के लिए थ्रस्ट विकास इंजन कहाँ विकसित किया है? तो इसका सही उत्तर है महेंद्रगिरी, तमिलनाडु के अंदर स्थित है। और अगर इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। अठारह सौ उनहत्तर को महात्मा गांधी का जन्म हुआ है 2 अक्टूबर को, और इससे एक सौ साल बाद में 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना हुई थी। और इसकी स्थापना विक्रम साराभाई सर ने की थी। ये वैज्ञानिक थे, बहुत महान वैज्ञानिक थे, और इन्हें भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान का पितामह भी कहते हैं। और भारत प्लस जापान का जो चंद्रयान मिशन है उसका नाम है ल्यूपैक्स, चंद्र मिशन है ये, लुपैक्स है। और इसके वर्तमान के जो अध्यक्ष है एस सोमनाथ है। और इससे पहले जो इसके अभी रिटायर हुए हैं वो थे के सिवान। और भारत का जो सूर्य अध्ययन मिशन है, सूर्य अध्ययन मिशन है, उसका नाम है L one, Aditya L one.
और भारत ने, इसरो ने 104 उपग्रह छोड़े थे P S L V C इकतीस के द्वारा, P S L V C इकतीस के द्वारा। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, आदि बद्री बाँध कहाँ बनेगा? तो हिमाचल में, हरियाणा में, हरियाणा व हिमाचल में या उत्तराखंड में? तो इसका सही उत्तर है हरियाणा में, क्योंकि अगर हम आदि बद्री बाँध की बात करते हैं तो ये हरियाणा के बीच में है, लेकिन जो आदि बद्री बाँध है का जो निर्माण है उसके बीच लिए जो समझौता हुआ है, आदि बंदरी सॉरी समझौता <clears throat> आदि बद्री बाँध के लिए जो समझौता हुआ है वो हरियाणा व हिमाचल के लिए बीच में हुआ है। तो ये सरस्वती नदी के लिए हुआ है, सरस्वती नदी के कायाकल्प के लिए, के कायाकल्प के लिए हुआ है। और ये हरियाणा में यमुनानगर है, जो हरियाणा के यमुनानगर में बाँध बनेगा, बाँध बनेगा सत्तर एकड़, सत्तर एकड़ ज़मीन में बनेगा और इसकी जो लागत है वो होगी लगभग 215 करोड़ रुपए, दो सौ पंद्रह दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए। तो ये जो आदिबद्री बाँध है ये बनेगा हरियाणा के अंदर। और ये जो समझौता हुआ है बाँध बनाने के लिए हरियाणा व हिमाचल प्रदेश में हुआ है, सरस्वती नदी के कायाकल्प के लिए किया गया है और यमुनानगर में बाँध बनेगा सत्तर एकड़ भूमि के अंदर और दो सौ पंद्रह दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए इसकी लागत आएगी। तो चलिए अगला प्रश्न देख, अगला प्रश्न है 2022 में कुल कितने पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए? 120, 122, 126 या 128? तो इसका सही उत्तर है 128। तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में कि पद्म पुरस्कार क्या होते हैं। तो तीन तरह से दिए जाते हैं ये पुरस्कार। एक होता है पद्म विभूषण, तीन तरह से होते हैं पद्म विभूषण, दूसरा होता है पद्म भूषण, पद्म भूषण, और तीसरा होता है पद्मश्री, तीसरा होता है पद्मश्री। तो तीन प्रकार से दिए जाते हैं और 26 जनवरी के दिन दिए जाते हैं, गणतंत्र दिवस के दिन। तो इसकी इस बार राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो राष्ट्रपति महोदय होते हैं वो पुरस्कार प्रदान करते हैं। तो कुल 128 पुरस्कार दिए गए हैं अब की बार, कुल 128 पुरस्कार दिए गए हैं, जिनमें से चार लोगों को तो पद्म विभूषण दिया गया है, पद्म विभूषण चार लोगों को दिया गया है और 17 लोगों को पद्म भूषण दिया गया है और 107 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। और जो पद्मश्री, सॉरी, सबसे पहले अगर हम बात करें पद्म विभूषण की, पद्म विभूषण किस किस को दिया गया है, तो इसमें एक तो महाराष्ट्र से है प्रभा अत्रे, प्रभा अत्रे हैं। कई बार प्रश्न एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि किन किन को दिया गया है, तो ये है महाराष्ट्र से हैं प्रभा अत्रे। फिर है राधेश्याम खेमका, राधे श्याम खेमका, ये यूपी से हैं, इनको साहित्य के लिए दिया गया है। और जनरल विपिन रावत को दिया गया है, जनरल विपिन रावत को दिया गया है, ये उत्तराखंड से थे। मरणोपरांत दिया गया है इनको, और जो अभी एक हेलीकॉप्टर क्रैश के अंदर एक्सपायर हो गए थे। और कल्याण सिंह को दिया गया है उत्तर प्रदेश से, कल्याण सिंह को उत्तर प्रदेश से दिया गया है। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं पद्म भूषण की, तो पद्म भूषण दिया गया है नीरज चोपड़ा को दिया गया है। नीरज चोपड़ा, चोपड़ा हरियाणा से है ये, जेवलिन से। और इसके अलावा दिया गया है गुलाम नबी आज़ाद को, गुलाम नबी आज़ाद जम्मू कश्मीर से थे ये। और विक्टर बनर्जी को दिया गया है पश्चिम बंगाल से, विक्टर बनर्जी को वेस्ट बंगाल से। इनको कला के क्षेत्र में दिया गया है। गुरमीत बावा को कला के क्षेत्र में दिया गया है पंजाब से, गुरमीत बावा ये पंजाब से हैं, इनको भी कला के क्षेत्र में दिया गया है। और बुद्धदेव भट्टाचार्य को पश्चिम बंगाल से दिया गया है, बुद्ध देव भट्टाचार्य, भट्टाचार्य। तो ये इस तरह से कुल सत्रह लोगों को दिया गया है। और इनमें से अगला प्रश्न है हमारा, एंजल ऑफ कैलाश पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? अरविंदो घोष, सुबीरा प्रसाद या शैलाश त्रिपाठी या अरुंधति राय। तो इसका सही उत्तर है सुबीरा प्रसाद। तो ये जो एंजल ऑफ कैलाश बुक है, ये बुक सुबीरा प्रसाद की, सॉरी, ये जो एंजल ऑफ कैलाश बुक है ये सुबीरा प्रसाद है, एक लेखिका है, इसकी पुस्तक है। तो चलिए आपको इसकी फ़ोटो दिखाता हूँ क्या पुस्तक है ये। तो ये है इसकी जो फ्रंट पेज है, द एंजल ऑफ कैलाश पुस्तक है जो उसका, और ये इसकी लेखिका नाम है सुबीरा प्रसाद, और ये इसकी लेखिका महोदय है। तो ये जो कहानी है ये वास्तविक, जो वास्तविक जगह है उनके साथ रिलेट करके और एक काल्पनिक कहानी लिखी गई है, जो कि फुल ऑफ, फुल ऑफ आप कह सकते हो ड्रामा है और लव है, इससे भरी हुई है, और ये इसकी जानकारी है। तो प्रश्न था द एंजल ऑफ कैलाश पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? तो सुबीरा प्रसाद है, ये सुबीरा प्रसाद है और ये इनकी पुस्तक है। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है? तो 22 जनवरी को, 23 जनवरी को, 24 जनवरी को या 25 जनवरी को। तो 23 जनवरी को नेताजी की जयंती है, नेताजी जयंती है, और 25 जनवरी को मतदाता दिवस होता है, मतदाता दिवस है। तो हमारा सही उत्तर होगा 24 जनवरी को। तो 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है और हर साल मनाया जाता है। 2008 में शुरुआत हुई थी इसकी, 2008 में शुरुआत की गई थी महिला और बाल विकास मंत्रालय और भारत सरकार के द्वारा। महिला व महिला व बाल विकास मंत्रालय के द्वारा, महिला व बाल विकास मंत्रालय के द्वारा 2008 में शुरू की गई थी। और इसका उद्देश्य था भारतीय समाज में लड़कियों के सामने आने वाली असमानताओं के बारे में जागरूकता फैलाना और इसी दिन बालिका को बालिका बचाओ, बाल लिंग अनुपात और लड़कियों के लिए एक स्वस्थ और सुरक्षित वातावरण के निर्माण के बारे में जागरूकता अभियान सहित संगठित कार्यक्रमों के साथ मनाया जाता है। तो एक ये जो हमारा राष्ट्रीय बालिका दिवस है, इसके अलावा एक international girl international day of the girl child भी होता है और ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को। 11 अक्टूबर को जो अंतर्राष्ट्रीय है बालिका दिवस है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है 11 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये अंतिम प्रश्न है। अभी हाल में सुभाष भौमिक का निधन हुआ है, ये कौन थे? पूर्व राज्यपाल थे, पूर्व मुख्यमंत्री थे, पूर्व सेनाध्यक्ष थे या पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी थे? तो जो सुभाष भौमिक है वो भारत के पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी थे। तो ये जो पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी थे सुभाष भौमिक, ये वेस्ट बंगाल से संबंधित थे और 2 अक्टूबर 1950 को इनका जन्म हुआ था और 22 जनवरी 2022 को इनका निधन हो गया था। और इन्हें बिग टू के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने दो बहुत अच्छे गोल किए थे, उसके कारण इन्हें बिग टू भी कहते हैं। और फुटबॉल के खेल में ये भोमबोल के नाम से भी प्रसिद्ध है, भोमबोल। तो इसी के साथ आपकी आज की क्लास समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो आपके चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे भी आपको डेली ऐसा करंट अफेयर मिलता रहे। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।